नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। जननायक karpoori ठाकुर को भारत रत्न दिए जाने का ऐलान पहले ही हो चुका है। अब 29 मार्च को राष्ट्रपति बाजाप्ता उन्हें भारत रत्न से सम्मानित करेंगी, नवाजेंगी। हम आपको बता दें कि इस खास मौके पर बिहार के चीफ मिनिस्टर nitish kumar भी वहां मौजूद होंगे राष्ट्रपति भवन के इस कार्यक्रम में। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री और प्रधानमंत्री तो होंगे ही, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि देश में आदर्श आचार संहिता लागू है, क्या ऐसे में राष्ट्रपति को ऐसे कार्यक्रमों से बचना चाहिए जो आदर्श आचार चुनाव संहिता का उल्लंघन करता हो? हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार संतोष कुमार जी हैं। आइए इनसे समझते हैं कि क्या ये कार्यक्रम चुनाव के दौरान या यूं कहें जब देश में आचार संहिता लागू है तो राष्ट्रपति को इससे बचना चाहिए था। संतोष जी।
देखिए, चुनाव आचार संहिता से राष्ट्रपति सभी मामलों से ऊपर होती हैं। देश की प्रथम नागरिक होते हैं राष्ट्रपति, और उन पर आचार न तो आचार संहिता लागू होता है, न ही उन पर कोई केस मुकदमा हो सकता है। वो हमारे देश का सर्वोच्च पद है, तो उन पर ना कुछ नहीं लागू हो सकता है। लेकिन जब संविधान का निर्माण हुआ तो इस नाते दिया गया था कि राष्ट्रपति मर्यादा होती है, उन मर्यादा रखते पहले राजेंद्र प्रसाद हुए थे राष्ट्रपति, अभी हाल में एपीजे अब्दुल कलाम हुए थे। ये लोग ये लोग राष्ट्रपति की मर्यादा रखे सब लोग। आज भी राष्ट्रपति की एक मर्यादा है और लोग रखते हैं, लेकिन अब राष्ट्रपति पद का भी राजनीतिकरण होते जा रहा है। सरकार, जैसे अभी भारत रत्न की बात है तो भारत रत्न दिया जा रहा है, तो वो देखा जाए तो एक तरह से भारत सरकार का कार्यक्रम होता है, भले राष्ट्रपति देती हैं अवार्ड, लेकिन टोटल कार्यक्रम भारत सरकार के माध्यम से केंद्रीय मंत्रिमंडल जो निर्णय लेता है, जो तिथि तय करता है, उसके अनुसार होता है।
जी जी।
और उसमें आचार संहिता नहीं लागू होती है किसी तरह से।
हम्म,
लोग जाएंगे उस पर कोई आचार संहिता नहीं लागू होगी, लोग कर सकते हैं। लेकिन चुनाव आयोग को इस पर देखना चाहिए, देखना होगा चुनाव आयोग को कि उसका राजनीतिक फायदा तो कोई उठाने का प्रयास नहीं कर रहा है।
बिल्कुल।
कोई भी दल हो, राष्ट्रपति के कार्यक्रम का राजनीतिकरण तो ना हो, वहाँ पे परहेज करना चाहिए।
हम्म,
राज आप चुनाव आयोग ने ईद, रमजान, होली मिलन समारोह में कोई नेता जाते हैं तो उस पर रोक लगा रखी है कि भाई होली मिलन समारोह में गए तो केस हो गया, आप दावते इफ्तार रखेंगे तो केस हो जाएगा। तो राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति द्वारा किया जा रहा है, जिनको मिल रहा है उनके लिए रखा जाए, न कि कोई मुख्यमंत्री जाए, कोई राजनीतिक दल जाए, एमपी जाए, एमएलए जाए और प्रधानमंत्री जाए और उसकी मार्केटिंग हो पूरी तरह से कि भाई वोट बैंक की टीवी के माध्यम से उसका प्रचार प्रसार हो कि भाई सरकार ने ये किया। तो चुनाव आयोग को इस पर देखना चाहिए। लेकिन अब जो वर्तमान चुनाव आयोग है वो देखा जाए तो इस एक प्रकार से मतलब रबर स्टाम्प चुनाव आयोग कहा जा सकता है।
हम्म, हम्म।
कभी एक ज़माना था जब टीएन सेशन हुआ करते थे, जिसके नाम से टीएन सेशन के नाम से पूरा देश पहचान, चुनाव आयोग की पहचान टीएन सेशन से हुई। लोग जाने कि चुनाव आयोग भी कोई चीज़ है, संस्था है।
बिल्कुल। कोई संस्था है।
एक वहाँ के अधिकारी के जे राव चुनाव प्रमुख नहीं थे, उसके बाद के जे राव आए तो के जे राव ने दिखाया कि हाँ चुनाव क्या होता है, तो लोग जाने, उन्होंने अपनी पावर का उपयोग किया।
हम्म। जी जी जी।
लेकिन आज का चुनाव आयोग रबर स्टाम्प बन के रह गया है, निष्क्रिय हो चुका है। पहले चुनाव आयोग की बहाली में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश रहते थे, नेता विपक्ष रहते थे और प्रधानमंत्री रहते थे, तीन लोग मिलकर तय करते थे। लेकिन सरकार ने कानून में बदलाव करके सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को वहाँ से हटा दिया, सत्ताधारी दल के दो को कर लिया और एक विरोधी दल के नेता को। तो अब तो जो सत्ता सरकार चाहेगी वही ना होगा। तो इस प्रकार से चुनाव आयोग को कहिए कि एक मतलब निष्क्रिय करने का प्रयास किया गया कि सरकार जैसे चाहे चुनाव आयोग का इस्तेमाल करे और वो देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
नहीं तो चुनाव आयोग अभी जैसे कोई भी नेता जाते हैं उस कार्यक्रम में तो उस पर रोक लगा सकती है चुनाव आयोग, चाहे मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री, भाई राष्ट्रपति का कार्यक्रम है, राष्ट्रपति जी करेंगे, जिनको मिल रहा है वो करेंगे।
बिल्कुल। संतोष जी, जब जो है जननायक karpoori ठाकुर को जो है भारत रत्न देने का ऐलान किया गया था, तो लगे हाथ कई ऐसे और नेता हैं जिन्हें भारत रत्न देने का ऐलान किया गया था। उसमें एक BJP के जो संस्थापक सदस्य हैं लाल कृष्ण आडवाणी जी, उनके नाम का भी ऐलान किया गया था। तो उस वक्त भी ये बातें कही जा रही थी कि ये सब चुनावी लॉलीपॉप है और ख़ास करके जननायक karpoori ठाकुर के बारे में कहा जाता है कि नीतीश को लॉलीपॉप खिलाने के लिए मतलब karpoori जी को भारत रत्न दिया गया था। अब चुनाव के एन पहले जो है इस तरह के कार्यक्रम राष्ट्रपति की ओर से किया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये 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 संदेश तो जनता में पहले ही गया है कि ये चुनावी लॉलीपॉप है और चुनाव से जुड़ा हुआ है।
देखिए, निश्चित तौर पर आज तक भारत रत्न साल में तीन लोगों को दिया जाता था मैक्सिमम, लेकिन इस बार पांच लोगों को दिया गया। मतलब भारत रत्न का भी राजनीतिकरण, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए। और मुझे लगता है कि भाई सबकी एक मर्यादा होती है और राष्ट्रपति जी की भी एक मर्यादा है, वो सर्वोच्च हैं, हमारे माननीय हैं, महामहिम हैं, सब कुछ हैं वो, मतलब हमारे देश के सर्वोच्च हैं वो। तो उनको इस प्रकार के राजनीति से बचना चाहिए, बचना चाहिए कि भाई चुनाव आचार संहिता है, उन पर भले लागू नहीं होता लेकिन उनको खुद एक निर्णय लेना चाहिए इस टाइप से। लेकिन वर्तमान जो समय आ गया है वो पहले राष्ट्रपति का पद सम्मान होता था, लेकिन अब राष्ट्रपति जी का भी भाई राष्ट्रपति हों क्या न्यायालय हो क्या चुनाव आयोग हो, मतलब ऐसा जाल बिछाया गया है कि अब सर्वे सर्वा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हो गए हैं। लोगों से थाली बजवा रहे हैं तो टॉर्च जलवा रहे हैं, जो चाह रहे हैं वो करवा रहे हैं। सीबीआई ईडी के माध्यम से जो सबको मतलब एक राष्ट्रपति तक की पद की भी गरिमा को समाप्त करने का प्रयास किया जा रहा है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है। मतलब राष्ट्रपति पद की गरिमा, बाकी सारी संवैधानिक संस्थाएं तो धीरे धीरे ध्वस्त होती, निष्क्रिय होती ही जा रही है, चाहे चुनाव आयोग हो, चाहे ये आपको सीबीआई, ईडी, जितने भी संस्थाएं हैं, मतलब सरकार की जो भी संस्थाएं हैं, सबको मतलब निष्क्रिय करते जा रहे हैं, एक प्रकार से कहा जाए तो समाप्त करते जा रहे हैं।
निष्क्रिय होते जा रही है। CBI, ईडी, IT. संतोष जी, जिस तरह से संवैधानिक संस्थाएँ पर सवाल उठते रही है कि उन्हें लगातार निष्क्रिय किया जा रहा है, अपने हितों के लिए मौजूदा सरकार मनमाने तरीके से उसका इस्तेमाल कर रही है, ऐसे में देश की जनता के सामने अब क्या है, किस तरह से वो इनसे निपट सकती है? अभी जैसे आदर्श चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन का मामला है, तो जनता तो के पास मौके हैं कि अभी वोट देकर वो सही फैसला ले।
देखिए, निश्चित तौर पर जनता के पास सबसे बड़ा अधिकार है वोट का अधिकार। वो कितना भी बड़ा तानाशाह है, वोट के अधिकार से उसको हटा सकती है, हटा सकती है, उसको अभी समय है, पावर है। और आप देखिएगा देश की जो स्थिति है, भ्रष्टाचार, महंगाई मतलब चरम पर है, महंगाई चरम पर है, भ्रष्टाचारियों का बोलबाला है, मतलब निरंकुशता, पूरा अराजक स्थिति हो गई है देश की। कहीं कोई बोलने वाला नहीं है, किसी को न महिलाओं को न्याय मिल रहा है, गोल्ड मेडलिस्ट को न्याय नहीं मिल रहा है, न दलितों को न्याय मिल रहा है, सब लोग एकदम त्राहिमाम है। और आप देखिएगा चुनाव में जनता निश्चित तौर पर फैसला लेगी। फिर अगर पुलवामा टाइप का कोई मामला ना आए, हिंदू मुस्लिम कोई दंगा ना हो जाए, तो जनता त्रस्त है, महिलाएं त्रस्त है। 400 का सिलेंडर 1200 हो गया है, 50 रुपया का दाल 150 रुपया हो गया है, पेट्रोल 100 के पार है, ना स्विस बैंक से पैसा आया नहीं, स्विस बैंक में पैसा 4 गुना बढ़ गया, सारे भ्रष्टाचारी भाजपा में शामिल हो गए हैं। तो कहाँ प्रधानमंत्री की जितनी बातें हैं, शिक्षा की बात छोड़ करके मंदिर की 5000 साल पुरानी बातें आप कर रहे हैं, तो जनता त्राहिमाम है और इस चुनाव में निश्चित तौर पर फैसला लेगी। मुझे नहीं लगता है कि कोई अगर दंगा ना हो, हिंदू मुस्लिम कुछ ना हो, देश हित दे, देश की बात भावनात्मक आधार पर लोगों को ना तोड़ा जाए, तो मुझे नहीं लगता है कि भारतीय जनता पार्टी या नरेंद्र मोदी को लोग मौका देगी। दो बार मौका दे दिया है और दो बार मौका देने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी और मतलब प्रधानमंत्री कहते हैं कि हिंदू धर्म खतरे में है। अरे भाई, प्रधानमंत्री हिंदू, राष्ट्रपति हिंदू, सब लोग हिंदू है, फिर भी आप लोगों को डरा रहे हैं कि हिंदू धर्म खतरे में है। शर्म आनी चाहिए। कहीं ऐसी बात होती है? आप शिक्षा की नहीं बात करके आप मंदिर मस्जिद की बात करते हैं, आप बेरोजगारी रोजगार की बात करते हैं तो आप मंदिर की बात करते हैं। नौकरियां आपने सारी बंद कर दी। रेलवे <clears throat> रेलवे फायदा में लालू प्रसाद के समय था, आज क्या स्थिति है रेलवे की? रेलवे का बजट को कोई नहीं जानता। रेलवे की नौकरियां आपने बंद कर दी। जो भी पिछड़ों की बात थी, पिछड़ों का आरक्षण, आरक्षण आप आरक्षण को आरएसएस के एजेंडे पर चल के खत्म कर रहे हैं। और ये लोग समझेंगे, अभी धर्मांध का नशा चढ़ा हुआ है, वोट के समय आप देखिएगा रिजल्ट आएगा, जनता लेगी, हिसाब लेगी। जनता को सबसे बड़ा अधिकार है और जनता का न्याय जब लाठी पड़ता है तो बड़े बड़े सुरमा, अहंकार किसी का नहीं रहा है, रावण का भी अहंकार नहीं रहा है।
तो जनता की लाठी जब पड़ती है तो 400 पार नहीं 200 से नीचे भी हो सकता है। और जैसा कि संतोष जी ने कहा कि इस बार भले ही 400 पार के दावे किए जा रहे हों, लेकिन पब्लिक के बीच हकीकत कुछ और है। पब्लिक त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है और आने वाले चुनाव में उन्हें सबक सिखाने को तैयार बैठी है, भले ही वो जितना चाहे भारत रत्न बांट लें। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना बहुमूल्य विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।